नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे इस YouTube चैनल पर। क्योंकि आप में से कई व्यूअर्स मुझसे रिक्वेस्ट कर चुके हैं कि मैं फिल्मों को लेकर डिस्कशन जारी रखूं, तो मुझे लगा कि मैं हर फ्राइडे को आपके लिए एक फिल्म रिकमेंडेशन पेश करूं। ये इंग्लिश फिल्म या फिर हिंदी फिल्म हो सकती है, मगर आइडिया ये है कि एक ऐसी फिल्म के बारे में आपको थोड़ी जानकारी दूं जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते हो, और हो सके आप वीडियो देखकर खुद इस फिल्म को देख लें। क्या कहते हो? तो इसी बात पर मैं आपसे दोबारा 90s के बारे में आज थोड़ा बात करूंगा। इन स्पेसिफिक 1994, जब कुछ ही हफ्तों के बीच तीन अलग हॉलीवुड प्रोडक्शन हाउसेस की बॉम्ब से जुड़ी फिल्में रिलीज हुई, स्पीड, द स्पेशलिस्ट और blown away. तीनों फिल्म की अलग परफॉर्मेंस रही अमेरिकन बॉक्स ऑफिस पर फॉर वेरियस रीजंस, और मैं आज आपसे इनमें से एक को लेकर थोड़ा बताऊंगा। एक ऐसी फिल्म जो मुझे अच्छी लगी इसके बावजूद कि वो बॉक्स ऑफिस पर पिट गई। 1994 की film Blown Away, directed by Stephen Hopkins and starring Jeff Bridges and Tommy Lee Jones. इस फिल्म को मैंने इसके रिलीज के तीन साल बाद देखी जब मैं बोर्डिंग स्कूल में था। होता क्या था कि हर संडे को हॉस्टल में हम लड़कों को एक इंग्लिश फिल्म दिखाई जाती थी वीएचएस पर कॉमन रूम के अंदर, और ये बेसिकली वो फिल्म होती थी जो किसी हॉस्टल डोम पेरेंट के पास उस समय पर होती थी। तो एक संडे को हमें blown away दिखाई गई और मुझे बड़ी अच्छी लगी क्योंकि नाइंटीज़ में action thriller फिल्में एक अलग लेवल पे होती थी। कहानी सिंपल है और मैं आपसे कोई स्पॉइलर शेयर नहीं करूंगा, बस इतना बता दूं कि फिल्म की कहानी एक बॉम्ब स्क्वाड ऑफिसर के बारे में है जिनसे एक जेल से भागा हुआ आतंकवादी बदला लेने लगता है और कैसे दोनों का बीता हुआ कल इस रिवेंज से जुड़ा है। एक प्रॉपर action फिल्म है ये जिसमें बहुत सारे एक्सप्लोजन्स हैं और फिल्म के निर्देशक स्टीवन हॉपकिंस और उनके रेगुलर डीओपी पीटर लेवी ने इन सारे सीन्स को बड़े इंपैक्ट से दिखाया है। इमोशनल एंगल्स भी अच्छे हैं हीरो और उनके परिवार के बीच, हीरो और उनके अंकल के बीच, जो हकीकत में एक्चुअल फादर सन जोड़ी है of Jeff Bridges and Lloyd Bridges, और उस ऑफिसर और उनके कॉलीग्स के साथ भी। बैकग्राउंड स्कोर और सेटिंग भी एकदम इंपैक्टफुल है। अगर कोई कमजोरी है इस फिल्म में तो वो ये है कि लॉजिक नाम की चीज अक्सर गायब हो जाती है, जैसे कि टॉमी ली जोन्स के किरदार को इतना समय कहां से मिलता है अलग किस्म के बॉम्ब्स बनाने में। But still, despite some cliches and a bad attempt at an Irish accent from Tommy Lee Jones, Blown Away made for engaging viewing when I first saw it. अच्छा, अब आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीजें बताता हूं इस फिल्म के बारे में। Blown Away जब 94 में रिलीज हुई तो इसके टक्कर में उस साल की ब्लॉकबस्टर स्पीड थी, जिसका जादू बॉक्स ऑफिस पे ऐसा चला कि आसपास के सारे फिल्में पिट गई, और यही कारण था मेरे हिसाब से कि blown away ज्यादा इंपैक्ट नहीं कर सकी।
हालांकि अगर दोनों फिल्मों को देखें तो blown away के चलने के ज्यादा चांसेस थे, क्योंकि इसमें एक एस्टैब्लिश्ड हॉलीवुड हीरो था जेफ ब्रिजेस, और क्योंकि ये उनकी पहली एक्शन फिल्म थी तो जनता इंटरेस्टेड थी फिल्म देखने में। फिर फिल्म के विलन टॉमी ली जोन्स, उन्होंने उसी साल ऑस्कर अवार्ड जीता था हिट फिल्म द फ्यूजिटिव के लिए। और दूसरी तरफ स्पीड में एक बी ग्रेड हीरो था, एक नई हीरोइन और एक फर्स्ट टाइम डायरेक्टर। परंतु जब दोनों फिल्में रिलीज हुई तो स्पीड एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई और blown away ने अपने 50 मिलियन डॉलर के बजट पर बॉक्स ऑफिस पर तकरीबन 30 मिलियन कमाए। दोनों फिल्मों की प्लॉट भी एक लेवल पर सिमिलर थी। एक में एक आतंकवादी बदला लेने के लिए बॉस्टन शहर के कुछ बॉम्ब स्क्वाड वालों को एक एक करके उड़ाता है और दूसरे में एक पागल रिटायर्ड पुलिस वाला बदले के लिए एक बस पर बॉम्ब डालता है। पता नहीं क्या था दोस्तों 94 में कि पागल बॉम्बर्स पर फिल्में अचानक हॉलीवुड में कैसे बनने लगी। अराउंड उसी समय पर सिल्वेस्टर स्टैलोन की फिल्म द स्पेशलिस्ट भी रिलीज हुई। खैर, blown away की नाकामयाबी की एक बड़ी वजह स्पीड है, क्योंकि blown away को बनाने वाली प्रोडक्शन कंपनी जो थी एमजीएम, उन्होंने इस फिल्म को अप्रैल के बजाय जुलाई तक पोस्टपोन किया, यह सोचकर कि समर ऑडियंस इसे देखने आएगी और फिल्म हिट होगी। वहीं स्पीड के प्रोड्यूसर्स ट्वेंटिएथ सेंचुरी फॉक्स, उन्होंने अपनी फिल्म को जल्दी सिनेमाघरों में उतारी ताकि ऑडियंस इस पिक्चर को blown away से पहले देख ले। ये एकदम सही निकला क्योंकि स्पीड एक बड़ी हिट साबित हुई और जब तक blown away आई तो bomb on a bus concept already audiences को जीत चुकी थी। इनफैक्ट blown away में भी एक सीन है जब हीरो एक गाड़ी से बॉम्ब उतारने की कोशिश करता है। इस सब के ऊपर blown away को तीन और ब्लॉकबस्टर फिल्मों से मुकाबला करना पड़ा, the lion king, Forrest Gump और True Lies. So these are major reasons why the film failed to attract the summer audience in America that year. खैर जो भी है, मेरे हिसाब से blown away एक सॉलिड action thriller है। मैं 16 का था जब इसे पहली बार वीएचएस पे देखा, then I saw it again during college in the USA, और फिर कुछ ही दिन पहले इसे Amazon Prime पे देखा मैंने। और 30 साल बाद जिस फिल्म को क्रिटिक्स और जनता ने खराब कहा और जो बॉक्स ऑफिस पर पिट गई, मुझे आज भी फिल्म ने एंटरटेन किया। क्या यह सिर्फ नॉस्टैल्जिया वाली बात है? शायद एक लेवल पर, परंतु मुझे लगता है कि 90s की action thriller ज्यादा एंटरटेनिंग थी आज के इंग्लिश फिल्मों के हिसाब से। I honestly cannot remember the last engaging Hollywood action film I saw, which is perhaps why I've started to rewatch these types of films from the 90s, like Blown Away, Backdraft, Speed, Die Hard 2, The Fugitives, US Marshals, Patriot Games, Assassins, Clear and Present Danger. और दोस्तों मैं सोचता हूं कि अगर blown away आज के टाइम पे रिलीज होती, looking at the current standard of Hollywood action thriller films, तो ये एक बड़ी हिट फिल्म होती। अगर आपने नहीं देखी ये फिल्म तो I suggest you check out Blown Away, which is available on Amazon Prime Video right here in India. और अगर आपको ऐसी कुछ और फिल्में याद हो तो कमेंट करिए इस वीडियो के नीचे।
Thanks for watching. Until next time, this is Jamie Alter saying goodbye for now.